Hello friends, welcome to my YouTube channel. देखिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन नंबर फाइव देखेंगे। If y is equal to tan inverse, क्या दिया है अंडर रूट में one plus cos x plus under root of one minus cos x upon under root of one plus cos x minus under root of one minus cos x. तो हमने फाइंड आउट करना है d square y upon d x square. ठीक है भाई, अब यहाँ देखते हैं, इसमें सबसे पहले हम क्या कर लेंगे, सिंप्लीफाई करेंगे, उसके बाद differentiate करेंगे हम। ठीक है, तो क्या दिया है अपने को, y is equal to tan inverse, अब ब्रैकेट में ये दिया है ना, तो इस पे फॉर्मूले लगा लें। वन प्लस में कोस एक्स को क्या लिख लेंगे, टू कोस स्क्वायर और एंगल का हाफ, एक्स है तो क्या आएगा एक्स बाई टू। ठीक है भाई, यहाँ पे देखें तो प्लस यहाँ इसको लिख लें, अंडर रूट के अंदर क्या बन जाएगा two sine square x by two. ठीक है, इस पूरे इसके अपोन में क्या चल रहा है भाई, इसके अपोन में है अपना under root of two cos square x by two और ये under root of two sine square, या माइनस है भाई, इसको ठीक करें, माइनस है sine square x by two. Clear. अब ये जो अंडर रूट है वो इन दोनों पे है, इस पे भी है और इस पे भी है, ऐसे कर सकते हैं ना, इनटू में है ये, तो दोनों पे अंडर रूट अलग अलग लगा सकते हैं आप। इसमें से रूट टू को क्या कर लें, कॉमन ले लें, ठीक है, और रूट टू को खत्म कर दें आप। देखिए स्क्वायर से रूट हट गए, स्क्वायर से सारे रूट हट जाएंगे। ठीक है, अब बचा रूट टू, तो रूट टू को बाहर ले लें, ये बन गया टेन इनवर्स, यहाँ पे रूट टू को बाहर ले लें, बाहर का मतलब ये नहीं कि आप यहाँ बाहर ले लें, यहाँ नहीं ला सकते भाई, तो रूट टू को यहीं कॉमन लेके बाहर रख लें, और इसमें क्या बच गया ऊपर की अगर हम बात कर लें तो cos x by two plus sine x by two upon, इसमें भी रूट टू को बाहर ले लें तो यहाँ क्या बच जाएगा cos x by two minus sine x by two बच गया। अब रूट टू से रूट टू हट गया। देखो ऐसी फॉर्म अगर आपके पास बन जाती है cos x by two plus sine x by two और cos x by two minus sine x by two, तो हमने ये क्वेश्चन काफी बार आ चुका है अपने आप। तो हमने आपको बताया है कि कोस ऑफ थीटा से न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को क्या करना है आपको डिवाइड, उससे क्या फायदा होगा, टेन का फॉर्मूला बन जाएगा। ठीक है, बाहर भी टेन इनवर्स है, ये टेन का फॉर्मूला बन जाएगा। यहां थीटा का काम कौन कर रहा है, एक्स बाई टू, तो हम क्या करेंगे, इसको डिवाइड करेंगे, divide numerator and denominator, denominator by किससे करेंगे भाई, कोस एक्स बाई टू से। जब कोस एक्स बाई टू से आप इसको डिवाइड करेंगे तो ये क्या बन जाएगा, ये y चल रहा है अभी, हमें हमने differentiate नहीं किया है, करेंगे जब इसको पहले सोल्व कर लेंगे। यहाँ पे टेन इनवर्स, यहाँ क्या है भाई, आपने cos x by two plus sine x by two को डिवाइड करना है किससे, कोस एक्स बाई टू से, और इसके अपॉन में ये है, इसको भी डिवाइड करना है cos x by two minus sine x by two को डिवाइड करना है कोस एक्स बाई टू से। अब कर दो भाई डिवाइड, तो मैं डिवाइड करूंगा इसका, देखो ये जो नीचे यहां लिखा है मैंने, इसका मतलब ये कोस एक्स बाई टू इसके साथ भी है और ये इसके साथ भी है, दोनों के साथ है ना। तो जब ये इसके साथ आएगा तो यहाँ क्या बन जाएगा, वन। तो इसके बाद में हम इधर कर देते हैं, इसके नीचे कर लेंगे आप y is equal to tan inverse, ये क्या बन जाएगा भाई, वन प्लस और sine x by two upon cos x by two क्या बनेगा, tan x by two, tan x by two. इसके अपॉन में क्या चल रहा है अपना, ये ये यहाँ cos x by two upon में कोस एक्स बाई टू इसके भी नीचे है और इसके भी नीचे, तो यहाँ तो वन बनेगा, यहाँ माइनस का टेन एक्स बाई टू बन जाएगा। क्लियर। अब यहाँ पे देखें तो ये टेन इनवर्स ये जो है ये फॉर्मूला बन जाएगा tan pi by four plus theta. Theta का काम यहाँ कौन कर रहा है, एक्स बाई टू। ठीक है, अगर आप इसको खोलेंगे टेन ए प्लस बी को तो ये फॉर्मूला बन जाएगा tan A plus tan B upon one minus tan A tan B. तो टेन ए, ए यानी कि पाई बाई फोर तो वन आएगा, और टेन बी तो plus tan x by two है अपॉन यही आ जाएगा, अगर इसको आप वापस करेंगे तो यही आएगा। ठीक है, टेन इनवर्स से टेन हट जाएगा, आपको काटना नहीं होता भाई, इस बात को ध्यान रखें, अगर कोई काटता है तो आपको गलत बता रहे हैं, ये कटता नहीं है। ठीक है, ये बच गया। अब हम क्या करें, इसको differentiate अब करेंगे हम dy by d x, differentiate with respect to x करो भाई, तो ये क्या बन जाएगा, dy by d x is equal to pi by four का क्या हो जाएगा जीरो, x के रिस्पेक्ट में पाई बाई फोर क्या है कांस्टेंट, प्लस और x बाई टू का क्या आएगा वन बाई टू आ गया। अब हमने करना है इसका दोबारा differentiation, क्योंकि हमें तो d square y upon d x square चाहिए, तो d square y upon d x square क्या आ जाएगा, ये वन बाई टू का भी अब कांस्टेंट है, कांस्टेंट का एक्स के रिस्पेक्ट में फिर से कर रहे हैं, तो क्या आएगा इसका differentiation वन बाई टू का क्या होगा जीरो। ठीक है, तो यही हमने फाइंड आउट करना था, यही क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा भाई। ठीक है, ये था आपका क्वेश्चन नंबर फाइव, आप इसको नोट कर लेंगे और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें अगर आपने नहीं किया है तो, और फ्रेंड सर्कल में भी जरूर बताएं।